तो इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि इन वीडियो ओनलाइन सोप्ट्वेर से आप किस तरह से टेक्स्ट से वीडियो कनभर्ट करके या आर्टिकल से वीडियो में कनभर्ट करके पैसे कमा सकते हैं तो यहाँ बहुत सारे तरीके हैं बढ़ फिलहाल हम बात करेंगे तो यहाँ आप देख सकते हैं Fiber Miss Related कितने गिग है और यह गिग नए है Article to Video यहाँ देख सकते हैं तो यह काम आप यहाँ पर से कर सकते हैं तो चली है Fiber में देखते हैं यहाँ Article to Video इतना का स्टार्टिंग प्राइस और ओडर इतने कंप्लीट कर चुके है यह स्टार्टिंग प्राइस ओडर इतने कंप्लीट कर चुके है यह स्टार्टिंग प्राइस इतना ओडर कंप्लीट हो चुका भी तक इतना प्राइस और यह बागी चीज तो आप देख सकते हैं एक order मिल रहा है और $5, $10, $25 और उससे भी उपर लोगों का starting price है तो आप देख सकते हैं बहुत सारे gig है ओडर काफी अच्छा रहे हैं हर एक को order मिला हुआ है काफी order लोगों ने complete किये हैं आप देख सकते हैं चेक कर सकते हैं आप फाइवर में जा कि इस related gig सर्च करें article to video ठीक तो इन video में simply यहाँ पर select करना है टेक्स टू video यहाँ size आप select कर ले और जिस भी template को आप पसंद करते हैं है ना जिस भी template में आपको लगता है कि video बराना चाहिए client के लिए जो सबसे अच्छा होगा आप यहाँ select कर सकते हैं तो मैं यह select कर रहा हूँ फिलाल में छोटा से demo है विडियो लंबा हो जाएगा इसलिए मैं ज़्यादा इसमें नहीं बात करता हूँ इसके बारे में simply इसका आप next part देखेंगे वहां मैं approve के साथ बताऊंगा कि मैंने कैसे client के लिए कौन-कौन से काम किये उनके YouTube चैनल में जाके मैं बताऊंगा उनके Instagram में बताऊंगा कि मैं मैंने online software से कैसे काम करके 100 डोलर से प्लस काम किये और एक ही customer ने मुझे तीन या चार बार भी orders दिये और उसे मैंने bonus भी दिये तो simply यहां पर यहां heading देना है नीचे में text देना है और text में जैसा space चाहिए होता है तो space देंगे ठीक है यहां से खुद से video ready हो जाएगा image भी खुद select हो जाएगा यहां url दे सकते हैं blog post का post का और वहां से आपके लिए video ready हो जाएगा तो इतना simple है तो मिलते हैं next part में और वहां पर मैं live demo दूँगा कि मैंने कौन कौन से video बनाए है इन video online software से तो thank you for watching